चतरपुर में फिल्मी अंदाज में बंदूग के दम पर बस लूट की वारदात को अंजवाम देने वाले लोटेरों को पुलस ने ग्रफतार कर लिया है बाइक की किष्ट चुकानी के लिए आरोपी ने बस की लूट की घटना को अंजवाम दिया देखिये एक खास रपाउट चतरपुर के खजुराहों में दो बदमाशों ने यातरी बस में लूट की वारदात को अंजवाम दिया उन्होंने हाथ दे कर बस को रुकवाया उसमें चड़कर कट्टा लहराया फाइरिंग की और यात्रियों से पैसे गहने छीन लिये गटगा के पाच व घंटे के भीतर पुलस ने दोनों लुटेरों को गिरफतार कर लिया है वारदात शुक्रवार सुभा करीब सवा साथ बजे राजनगर ठाना शेत्र में कुटने डैम के पास की है बस चतरपुर के लवको शुनगर से सतना जवा रही थी इसमें 20 यात्री थी लूट के दौरान बदमाशों ने तीन हावाई फायर किये 15 मिनिक में वारदात को अंजाम दे कर भाग निकली बाइक थोड़ी दूर छोड़ गए पुलस ने वहेस पांच खंटे के बीतर आरोपियों को गिरफतार कर लिया अज प्रातह राजनगर थाना शित्र अंदरगत कुटनी डैम के पास में एक यात्री बस को दो लोगों ने मोटर साइकल से जो जा रहे थे गए और रोक करके लूट की गटना को अंजाम दिया इसमें उन्होंने कंड़क्टर एवं अन्यात्रियों से कुछ कैश जेवर और मोबाइल चीना और वहां से भागे इस गटना के बाद में हमारी टीम ततकाली एक्टेव हुई और हमारे जो खजराओ SDP के अंडर राजनगर, खजराओ थाना प्रभारी, केल, दाहिया, संजय सिंग, शियोकुमार, शत्रुग, नलकेश इन सभी ने मिलकर के एक टीम के तौर पे काम किया और दो गंटे में ही ये ट्रेस कर लिया कि किनों ने इस गटना को अंजाम दिया है, दो लोग जिनों ने गटना को अंजाम दिया, उनका नाम है राहुल तिवारी, जो अतर्रा का रहने वाला है, और राजिंद्र पटेल, वो भी अतर्रा राजनगर का ही रहने वाला है, औ अभी उनको गिरफतार किया गया है आने वाले समय में उन्होंने जो घटना में मोटर साइकल और कट्टा प्रयोग में लाए हैं उसको एवं जो लूटी वी सामगरी है सबको जबत किया जाएगा और अग्रिम कारवाई की जाएगी प्राथमिक तोर पर यह पता चला है कि एक आरोपी ने नहीं मोटर साइकल खरीदी थी उसकी किष्ट चुकाने के लिए और दूसरे आरोपी ने गिरवी पर मोटर साइकल रखी थी तो उसका पैसा चुकाने के लिए इस तरह की प्लानिंग की और घटना को है जानकारी के मुताबिक आरोपियों ने एक दिन पहले ही बस को लूटने का प्लान बनाया था आरोपियों की गिरफतारी के बाद इन से लूट का माल बरामत करने की कारवाही कीज़वा रही है वह इस घटना को लेकर सूबे की सियासत धिक गर्मा गई थी ग्यूरो रिपोर्ट एमपी न्यूस खजुरा हो